शादी में देरी का हो या शादी के बाद में दरार की बातें हों, तकरार की बातें हों या झगड़े की बातें हों, तो ये सभी का समाधान ज्योतिष में है और rudraksha के माध्यम से या gemstones के माध्यम से इसका समाधान अत्यंत रूप से संभव है। शादी नहीं हो रही है या शादी हो गई तो टूटने के कगार पे है, झगड़े भी होते रहते हैं, ये दोनों चीज़ों का समाधान एक ही है। एक तो शादी नहीं हो रही है, क्यों नहीं होती है शादी? यदि चार्ट में मंगल ग्रह ठीक आपके नहीं है, मंगल ग्रह की दृष्टि आपको शादी वाले घर पे पड़ रही हो तो आप जानिए कि शादी में बहुत देरी होने वाली है। दूसरी बात है कि बृहस्पति ग्रह आपके चार्ट में ठीक नहीं है तो भी शादी में दूरी हो जाती है। मतलब कहीं के रिश्ते बनेंगे लेकिन रिश्ते वो कन्वर्ट नहीं होंगे, बात चलेगी, आगे बात बढ़ेगी, फिर कोई ना कारण से टूट जाएगी। कई बार तो ऐसा होता है कि रिश्ते आते ही नहीं है, और कई बार तो रिश्ते आते हैं लेकिन जहां से रिश्ते आप चाहते हैं, जिस प्रकार रिश्ता आप चाहते हैं ऐसे रिश्ते आते नहीं है। कहीं आप अप्रोच करते हैं, आपको लगता है कि वहाँ ठीक रहेगा, आप अप्रोच करते हैं लेकिन आपको अप्रोच को वो नकार देते हैं। होता है ये बात, मैंने बहुत लोगों को जानता हूँ, इस प्रकार से देखा हुआ है मैंने कि इस प्रकार से संघर्ष से गुजरते रहते हैं और शादी करना चाहते तो हैं लेकिन शादी हो नहीं पाती है। तो क्या क्या देखना चाहिए इस चीज़ों में? एक तो कि भाई यदि आपके जीवन में दुख लिखा हुआ है, यदि आपके चार्ट में बुध ग्रह ठीक नहीं है, इसका मतलब है कि दुख कोई ना कारण से दुख चलता रहेगा, तो ये शादी नहीं हो पाना ये भी एक दुख का एक कारण बन जाता है। कई बार ये देखा गया है कि आपके शनि जो है शादी वाले घर को देख रहे हैं तो वहां दुख पैदा कर रहे हैं, तो संबंध में दुख पैदा कर रहे हैं, अभी संबंध होने नहीं दे रहा है। और संबंध होने के बाद में फिर ये शनि देखता रहेगा तो शादी के बाद भी आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, दुख वहां शुरू हो जाएगा। तो शादी नहीं होने पाने का मतलब ये है कि ऐसे ऐसे मंगल बताया मैंने, बृहस्पति बताया मैंने, शनि के बारे में बात किया मैंने, बुध के बारे में बात किया मैंने। ये भी कई बार हो सकता है कि आपका राहु की दृष्टि सूर्य के ऊपर में होता हो और स्पेसिफिक ग्रहों में इस प्रकार की स्थिति बनती हो कि आपको पितृदोष लगता हो तो शादी हो नहीं पाती है। अथक परिश्रम करने के बावजूद में, साधन होते बावजूद मैंने ये भी देखा हुआ कि लड़की सुंदर है, लड़का हैंडसम है, अच्छे जॉब में है, प्रोफेशन में है, सब कुछ बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन शादी नहीं हो पाती है। और समझ में नहीं आता है कि भाई शादी हो क्यों नहीं पा रही है, क्योंकि शादी होने में कोई दिक्कत दिखाई नहीं पड़ती है, क्योंकि लड़की अच्छी खासी है, अच्छी भली है, देखने में अच्छी भली है, अच्छी जॉब में है, अच्छे परिवार से है, अच्छे व्यवहार है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन शादी हो नहीं पाती है। दूसरी लड़की जो है पढ़ी लिखी नहीं है, देखने में कुछ खास नहीं है और उसमें ऐसे कुछ खास गुण भी नहीं है और शादी हो जाती है और बड़े मस्त रहती है। कई बार ये देखा गया है कि लड़की सब अच्छी खासी होती है तो शादी हो नहीं पाती है, और शादी हो जाती है तो शादी के बाद में दुख पाती रहती है, फिर सोचती है कि शादी नहीं करती तो अच्छा रहता, अब कहाँ फंस गई मैं।
मतलब ऊपर से गिरे खजूर में अटके, ऐसा स्थिति हो जाती है। इन चीज़ों के लिए बहुत ज़रूरी है कि जब शादी नहीं हो रही है तो समझिए कि शादी वाला कुछ चक्कर तो है, तो उसमें astrology का एनालाइज करवा के आप क्या करना चाहिए, एक तो जो डिले है उसके कारण को दूर कर दीजिए। उसके साथ साथ ये भी देख लीजिएगा शादी से पहले कि शादी के बाद क्या होने वाला है। ऐसा तो नहीं कि बाद में पछताएं कि भैया पहले तो पहले ही ठीक था, ये तो क्या हो गया दोबारा से। तो इस प्रकार चीजें भी हो जाती है, आदमी परेशान हो जाता है, दुखी हो जाता है, शादी क्यों कर ली मैंने अभी। तो शादी के होने के बाद में जब झंझट पैदा होगा, उससे पहले बुद्धिमत्ता की बात तो ये है कि उसके पहले उसको ठीक कर लिया जाए। जो जो नेगेटिव एनर्जी होती है उसको rudraksha आप कन्वर्ट करके ठीक कर सकते हैं। rudraksha कन्वर्टर्स होता है। यदि इस प्रकार की अड़चने होती हों तो वहां gemstones से बचते हुए rudraksha का सहारा लेना ज़्यादा श्रेयस्कर होता है। कई एक्सेप्शनल केसेस में आपको अंगूठी स्टोन दिया जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर समाधान मैंने देखा हुआ है कि rudraksha से बहुत अच्छा समाधान मिल जाता है। तो यदि आपके जीवन में ऐसी कोई स्थिति हो कि शादी की देरी हो रही हो, प्रयासों के बावजूद भी शादी नहीं हो पा रही हो, या आपकी शादी हो चुकी हो लेकिन शादी में दरार पड़ चुकी है, शादी में प्रेम भाव तिरोहित हो चुका है और पति पत्नी एक दूसरे के साथ रहने से बहुत दुखी हैं, इसका भी समाधान उपलब्ध है। किस प्रकार से नेगेटिव एनर्जी जो अभी जनरेट हो चुकी है इसको किस प्रकार से कन्वर्ट कर दिया जाए और जो शक्तियां आपको हानि पहुंचा रही हैं वही शक्तियां आपके सहायक सिद्ध हो जाएं और वही आपके जीवन में प्रेम और उमंग पैदा कर दें, तो क्यों नहीं। क्योंकि शादी के बाद में बच्चों की जिम्मेदारी होती है, ये इतना आसान होता नहीं है कि आप अलग अलग हो जाएं। कोशिश जरूर करनी चाहिए कि किस प्रकार से आप इसको समाधान कर लें। कई बार ये देखा जाता है कि कुछ लोगों की शादी हो जाती है, एक शादी हो जाती है टूट जाती है, फिर शादी हो जाती है फिर टूट जाती है, फिर शादी करने के चक्कर में रहते हैं। तो इसका मतलब यह है कि बुनियादी तौर पे उनके चार्ट में ऐसे कुछ ग्रहों का प्रभाव है जिसके कारण में शादियां बार बार टूटती रहती हैं। केवल ये भी देखा गया है कि शादी हो जाती है उसके बाद में एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स वगैरह होते रहते हैं, उसके भी कारण होते हैं। ये सभी चीज़ें चार्ट को एनालाइज करके समझ में आ जाता है। यदि आप पत्नी हैं, आपके पति में कोई ऐसा कुछ खोट है या कुछ परेशान से आप जानती हैं कि कुछ कुछ उनका इधर उधर चक्कर चल रहा है, तो आप <clears throat> analyse करवा के चार्ट के उनको जो rudraksha पहनाएंगे तो वो भी ठीक हो जाएंगे। यदि आपको पति है, पत्नी से कोई प्रॉब्लम है आपको, तो उनकी चार्ट को एनालाइज करवाइए और उन्हें rudraksha पहनाइए तो वो भी चीज़ें सही हो जाएंगी। देखिए, पति पत्नी परिपूरक होते हैं, एक दूसरे का ख्याल करना, मदद करना, कोई किसी से गलती हो जाए तो उसको सुधारने के मौका देना, ये फर्ज होता है, तभी दाम्पत्य सुख में वृद्धि होती है और शादी चलती है। अन्यथा आप जैसे भी उत्तम विचार के हो, उत्तम व्यक्ति हो, क्योंकि दो अलग अलग परिवारों से आए हुए होते हैं लोग, तो उनकी जो ग्रोथ करते समय जिस प्रकार की उनका प्रभाव होता है, एपिजेनेटिक फैक्टर्स होते हैं, उससे प्रभावित होते हैं, उस प्रकार से बिहेव करते हैं। तो इन चीज़ों को हम ट्विक कर सकते हैं, उसको हम चेंज कर सकते हैं, उसको हम परिवर्तन कर सकते हैं। तो शादी में देरी का हो या शादी के बाद में दरार की बातें हों, तकरार की बातें हों या झगड़े की बातें हों, तो ये सभी का समाधान ज्योतिष में है और rudraksha के माध्यम से या gemstones के माध्यम से इसका समाधान अत्यंत रूप से संभव है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा क्वेश्चन, मैं उसका उत्तर देने की कोशिश करूंगा। अभी विदा लेता हूं आपसे मैं। नमस्कार, जय हिंद और जय भारत।